इधर काम हो रहे हैं इधर। तो गाइस ये है काली मिर्ची का पेड़ और ये पान की पत्ता की तरह दिखता है। और ये देखिए ऐसा होता है। जो लोग नहीं देखा है उन लोगों के लिए है। और देखिए ऐसे करके तोड़ना पड़ता है, बहुत मेहनत का काम है गाइस। देखिए कोई भी पेड़ पे इसका पेड़ को चढ़ा देना पड़ता है, ऐसा करके तोड़ना पड़ता है। देखिए।
हम दिखा रहे हैं आपको। ये कच्चा वाला है, उसको सुखाना पड़ेगा। इसको जैसे सूख जाएगा, ये जैसे सूख जाएगा, ये पूरा काला काला हो जाएगा। अभी से इसका तीखा है।
Hey guys, welcome back to Himusila YouTube video channel. Friends, आप सब लोग कैसे हैं? I hope सबको अच्छे होंगे और अच्छे रहना चाहिए। और गाइस मैं आज की जो वीडियो है ऐसे ही शुरू की हूँ, पता नहीं क्या दिखा पाऊंगी क्या नहीं। मतलब काफ़ी दिन हो गए हैं मैं कुछ भी ब्लॉग वगैरह नहीं डाल रही हूँ, ऐसे कुछ प्रोडक्ट का रिव्यू वगैरह ये सब डाल रही हूँ। आज की वीडियो पता नहीं क्या क्या दिखा पाऊंगी, तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहिए और अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो एक सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो गाइस प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहिए। तो गाइस ऐसे ही घूम घूम के यहाँ ये सब मैं सब सब्जी वगैरह लगाई थी, सब ख़त्म हो गए हैं। अभी यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, यहाँ देखिए यहाँ पर ड्रैगन लगाई हूँ, बैक कैमरा करके दिखा रहे हो आप लोग, देख लीजिए। ये है ड्रैगन। ये सारे आप लोग जो खाने के लिए लेके आता है उसी का बीज को ही मैं लगाई। आप लोग देख सकते हैं ये ड्रैगन इतना सारा हुआ है। और मैं जस्ट छोटा सा एक ही पीस ली हूँ। यहाँ पे थोड़ा नमक पड़ा हुआ था, मतलब नमक लगा के खा गई थी, उसके बाद भूल गई, उसके बाद लगाई। यहाँ पे थोड़ा सा ही है लेकिन यहाँ पर अच्छा से हुआ है। तो अगर आप लोग भी ड्रैगन लगाना चाह रहे हैं, जो अच्छा लगे आपको, रेड वाला, ये व्हाइट वाला है, व्हाइट वाला और बहुत ही बड़ा बड़ा हो जाते हैं। मैं थोड़ा सा कुछ दिखा रही हूँ जस्ट। <laughs> यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर मैं मिर्ची का पेड़ लगाई, कुछ नहीं, थोड़ा सा ही हो जाएगा, मैं रहूँ या ना रहूँ मामी खा पाएगी। और इधर <laughs> इधर पम्पकिन लगाई हूँ, आप लोगों को दिखाती हूँ। ये एक तो हो ही गया है, आप लोग देख लीजिए, ये एक हो गया है। ये मतलब आशा करती हूँ ये बड़ा हो जाएगा, खा पाएंगे। देख लीजिए अच्छा से हुआ है। मुझे आज थोड़ा सा पीठा खाने को मन कर रहे हैं, तो मैं थोड़ा सा पीठा खाऊंगी। क्या पीठे खा रही हूँ और कुछ सामान भी नहीं है मेरे पास इतना, जो है मैं उसी से बनाऊंगी। क्या बनाऊंगी थोड़ा सा रेसिपीज़ मैं खास कुछ शेयर नहीं करूंगी। आज ऐसे भी थर्सडे है, तो जो भी खाऊंगी वेज ही खाऊंगी, पूरा प्योर वेज, कोई अदरक लहसुन वगैरह कुछ भी नहीं। तो इसीलिए मैं रेसिपीज़ ऐसे कुछ भी शेयर नहीं कर रही हूँ, बस पीठे वगैरह खाऊंगी। तो क्या क्या कर रही हूँ आज मैं शायद पूरा दिन का वीडियो में शेयर करूँगी, और कुछ काम बाकी है तो आप लोगों को भी दिखाती हूँ पीठा के खाने के बाद क्या काम करती हूँ आज। तो थोड़ा बहुत मैं आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करूँगी, तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक बनी रहिए। तो गाइस पीठा बनाने के लिए मैं एक बड़ा सा गमला ली हूँ और ये चावल का गुड़ा है, थोड़ा ज़्यादा ही बनाऊँगी लग रहा है। चावल का गुड़ा एक बाती ली हूँ, इसलिए मैं ये जो ये है मैदा, मैदा में इसको हाफ बाती ली हूँ। और मैं इधर ली हूँ सूजी, सूजी मैदा से भी थोड़ा कम ली हूँ, ज़्यादा सूजी लूँगी तो हार्ड हो जाएगा मेरा पीठा। और अभी मैं इसमें क्या क्या ऐड करूँगी, और कुछ थोड़ा सा नमक, बस थोड़ा सा देख लीजिए इतना सही, जस्ट इसका बैलेंस के लिए। और मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा ये बेकिंग पाउडर है, बस अभी इसको सूखा सूखा अच्छा से मिक्स कर लेती हूँ।
और गाइस आपको अगर पीठा बहुत ही सुपर सॉफ्ट वाला पीठा चाहिए, पूरा नरम, तो आप इसमें ज़रूर पका हुआ केला ऐड कर लीजिएगा, तो बहुत ही अच्छा लगेगा और बहुत नरम होगा आपकी पीठा।
लगेगा, बहुत ही अच्छा बनता है। अभी मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ और इसमें मैं नॉर्मल पानी ऐड करूँगी। तो गाइस ये मैं पूरा पानी के साथ मिक्स कर लिया। अब इसको ज़्यादा कड़ा भी नहीं करना है, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, बस ऐसे नॉर्मली जैसे कि पीठा बनाने के लिए सही हो। अब ऐसा करके इसको मैं शुगर सिरप बनाने के लिए 1 कप 2 कप पानी गरम करके रखी हूँ और इसमें अभी मैं चीनी ऐड करूँगी। आप सोच रहे होंगे क्या बनाएगी ये, तो आप लोग प्लीज़ एंड तक बने रहिए, तब मालूम चलेगा मैं क्या बना रही हूँ। तो इधर मैं बनाऊँगी शुगर सिरप, तो आप लोग देखते रहिए।
देखिए इधर मैं ऐड करूँगी ताकि इसका फ्लेवर अच्छा हो। तो शुगर सिरप में 3 इलायची का दाना दिया। अभी इसको छोड़ देती हूँ। तो इधर आग जल रहे हैं और कढ़ाई पूरा गर्म हो चुका है। अभी मैं इसमें ऐड करूँगी रिफाइन ऑयल। ज़रूरत पड़ेगा तो और बाद में ऐड करूँगी, अभी फ़िलहाल इतना में ठीक है। और इधर ये है, और इसी में थोड़ा थोड़ा करके ऐड करूँगी, ज़्यादा नहीं दूँगी, बस इतना सा लूँगी। अगर आपकी तो एक साथ 3 करके दिया है। गैस का दाम बहुत ही बढ़ गया है गाइस, तो इसलिए मैं आग में बना रही हूँ, थोड़ा गैस बचा रही हूँ। मैं जो शुगर सिरप बनाई थी अभी इसमें ऐड करना है। आप ऐसे करके सारे पीठे को एक एक करके, मतलब इसको ज़्यादा देर भिगा के नहीं रखना है, बस एक पीठा बनाएगा उसके बाद ऐसा करके रखिएगा, उसका होने के बाद उसको उतार दीजिएगा। ऐसा करके बनाइएगा सारे पीठे को। तो गाइस मेरा पीठा हो गया है, काफ़ी सारा पीठा सेल हो गया, अभी इतना सा ही बचा हुआ है। और ये मैं थोड़ा नरम करके बनाई मम्मी के लिए, इसको थोड़ा पतला किया था। तो गाइस मैंने अभी ले लिया पीठा, अभी मैं खा के देखती हूँ। तो गाइस अभी मैं आई हूँ थोड़ा सा सब्जी लेने, और ये सब्जी जो है ये सरसों की तरह होता है, बहुत ही स्वादिष्ट होता है। ये पूरा साफ है, तो हम इसको ऐसे तोड़ के आराम से।
ये मेरा बहुत ही फेवरेट है, नॉर्थ ईस्ट का लोग इसको बहुत ही पसंद करते हैं। हम लोग इसको लाई साग बोलते हैं, लाई साग। थोड़ा सा ही लगाई है मम्मी। इधर मूली है, इधर मूली है और इधर लाई है। इसको सारे अच्छा से धो लेते हैं इधर। तो गाइस सिंपल सा वेज थाली है, बस यही है और कुछ नहीं दिखाना है। तो गाइस अभी थोड़ा सा फूल लगाएंगे क्योंकि ये जो पेड़ है बहुत ही बड़ा है, तो इसको काट के अभी छोटा करेंगे ताकि ये ज़्यादा दिन के बाद ये फूल हो जाए। ये देख सकते हैं, ये वाला पेड़ को काटेंगे अभी और लगाएंगे। आप लोग देख सकते हैं ये जो बाल्टी में लगाई हो ऐसा करके फूल रहेगा। तो ये बहुत ही लंबा, देखिए मेरे से भी लंबा है, इसीलिए इसको थोड़ा काट दे रहे हैं और इसको छोटा कर रहे हैं। देखिए अभी यहाँ से काट लूँगी, नीचे से, यहाँ से और यहाँ से काटूंगी क्योंकि बहुत ही लंबा हो गया है, देखने में ख़राब लग रहा है। फूल होने में काफ़ी टाइम है, तो अभी मैं इसको अलग से लगा देती हूँ, आप लोग को उसके बाद दिखाती हूँ। गाइस अगर आप लोगों को गुलाब लगाना है, गुलाब लगाने से आप ऐसा करके अगर आप मतलब उसको अच्छा से नहीं लगा पा रहे, ऐसा आलू या कुछ आलू अगर आप दे रहे हैं, मैं ऐसा आलू दे रही हूँ ताकि ये मतलब सूख ना जाए, तो इसलिए मैं आलू दी हूँ। और अगर आप आलू दे रहे हैं ना तो ऐसा सिल्का साफ़ कर लीजिएगा। अगर छिलका रहेगा तो इससे उसका आलू का पेड़ हो जाएगा, इसीलिए मैं इसका छिलका साफ़ कर लिया। तो मैं अभी लगाऊंगी इसको अच्छा से। तो ऐसा करके आप आलू लगा लीजिएगा या कोई केला वगैरह है तो आप दे दीजिएगा। मुझे लगता है आलू बेस्ट है, तो आप ऐसा करके लगाइएगा तो कभी भी नहीं मरेगा, पूरा अच्छा से आप लगा सकते हैं। तो गाइस मैं गुलाब लगा लिया, इसका फूल बहुत ही अच्छा है। मैं कोशिश करूँगी इस गुलाब का फूल कैसा होता है। मैं एक्चुअली दूसरे से लाई हूँ, नर्सरी से नहीं, वो लोग पहले से ख़रीद के लाया था, मैं इसीलिए उसका फूल लेके आऊँगी। वीडियो एडिटिंग करने का टाइम वो फूल आप लोगों को दिखाऊंगी, ये इस गुलाब का फूल। और ये गेंदा लगाई, एक साथ हो जाएगा बस। और थोड़ा सा ये मेरा छोटा सा गार्डन वगैरह है बस। तो गाइस वीडियो को और लंबा नहीं करना है क्योंकि ऐसे आप लोग बोरिंग हो जाएंगे, हम क्या करें नहीं करें। छोटा सा क्लिप आप लोग के साथ शेयर की हूँ, I hope थोड़ा बहुत अच्छा लगा हो। तो अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और ऐसे मैं कभी कभी ब्लॉग शेयर करती हूँ, बहुत ही कम करती हूँ, कभी कभी करती हूँ क्योंकि कहीं घूमने नहीं जा रही हूँ। जब से मेरा पापा गुजर गए तब से मैं ऐसे अच्छा जगह घूमने नहीं गई हूँ। ऐसे काम के सिलसिले में निकली हूँ, बट ऐसे ही कहीं घूमना ये सब, और मंदिर में भी जा नहीं पाते अभी, बोला जा रहा है 1 साल तक, तो इसीलिए मैं कोई बड़ा वाला मंदिर में भी नहीं जा रही हूँ। बस यही छोटा सा एक वीडियो शेयर की हूँ आप लोग के साथ। तो ऐसे ही जितना हो पाए थोड़ा बहुत सपोर्ट करने के लिए कोशिश कीजिएगा और ऐसे ही अपना ख्याल जरूर रखिएगा। और अभी बहुत सारे काम पड़ा हुआ है, वो सब रबर वगैरह ये सब अभी घर के अंदर रखना है, तो ये सब मैं काम करती हूँ क्योंकि ये सब नहीं दिखाना है, आप लोग भी बोर हो जाएंगे। तो यही है, और कुछ और लंबा नहीं करना। तो आज के वीडियो यहीं पे समाप्त करती हूँ। टाटा। और आप लोग सोच ये सब धान रखा गया है, तो हम लोग को घर में बहुत सारे मुर्गी वगैरह है, तो इसीलिए ऐसा करके ढक के रखना पड़ता है। तो गाइस टाटा।